नमस्कार बच्चों, मैं Dr. Mukesh Agnihotri। आज हम अपना फोर्थ लेक्चर स्टार्ट करते हैं। लास्ट क्लास में हम लोगों ने यूलर थ्योरम पर बेस्ड कुछ क्वेश्चंस करे थे। आज हम यूलर थ्योरम पर बेस्ड एक क्वेश्चन और लेते हैं। देखिए, जैसा कि आपको दिया हुआ है कि u is equals to sine inverse x plus y upon under root of x plus under root of y। ठीक है, तो टू प्रूव हमें क्या प्रूव करना है, हमारे को यहाँ दो चीज़ें प्रूव करनी है। पहला प्रूव करना है x del u upon del x plus y del u upon del y is equals to one by two tan u. Clear है, एक तो हमें ये प्रूव करना है। सेकंड हमें और प्रूव करना है x square del two u upon del x square plus two x y del two u upon del x del y plus y square del two u upon del y square is equals to one by four sine u cos two u upon cos cube u और माइनस साइन। ठीक है, हमें ये दो चीज़ प्रूव करनी है आज। आज हम इसे बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला, और एग्ज़ाम में इस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। या देखो, या तो ये एग्ज़ाम में ऐसा क्वेश्चन आ ही जाता है, और या तो आपसे कई बार इतना पूछता है एग्ज़ाम में, या फिर कभी कंप्लीट ये पूछता है। तो ये दोनों ही बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसको हम आज सॉल्व करते हैं। चलिए देखो, इसको प्रूव करने के लिए जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया था कि यूलर थ्योरम जब भी हम लगाते हैं तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, इस फंक्शन की डिग्री फाइंड आउट करते हैं। ठीक है, तो इसकी डिग्री को निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, सबसे पहले हम मान लेते हैं ये साइन जो इन्वर्स आ रहा है इसको आप इधर ले आओ। ठीक है, तो इसको सॉल्व करते हैं अपन। यहाँ पे हमने क्या किया, z is equals to मान लिया साइन u। ठीक है, और इसके बाद इक्वल, यहाँ इक्वल में आ जाएगा आपके पास x plus y upon under root x plus under root of y. Clear है। अब क्या करें, यहाँ से अपन सबसे पहले यहाँ से एक काम करते हैं, डिग्री निकालते हैं। तो ऊपर से मैंने x कॉमन ले लिया तो one plus y upon x हो गया। नीचे से मैंने रूट एक्स कॉमन ले लिया, क्या रहा मेरे पास, one plus y upon x पे अंडर रूट साइन।
इसे सॉल्व करोगे आप तो ये हाफ पावर ऊपर चली जाएगी, तो यह हो जाएगा हाफ बचेगा केवल। और इस पूरे को मैंने एक नया फंक्शन नाम दे दिया वाई अपॉन एक्स, ठीक है। तो ये मेरे पास आ गया z is equals to sine u के इक्वल में। तो यहाँ से अगर हम डिग्री चेक करें तो मेरे पास इस फंक्शन जो डिग्री एन आ रही है वो कितना आ रहा है अपने पास, वन बाई टू आ गया। अब यहाँ पर हमारा हम जानते हैं जो यूलर थ्योरम होती है हमारी, तो बाय यूलर्स थ्योरम क्या कहती है, हम जेड के इक्वल में फंक्शन ले रहे हैं अपन, तो ये बन जाएगा मेरे पास x del z upon del x plus y del z upon del y equals to N z, ठीक है। अब यहाँ पे एन आपके पास कितना है, वन बाई टू है, जेड कितना अपने पास साइन you है, लेकिन यहाँ डेल जेड अपन में डेल एक्स आ रहा है, तो हम क्या करेंगे, इस जेड का एक बार कर देंगे एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन पार्शियल में। जैसे साइन में क्या किया इसका, तो जाएगा cos u del u upon del x. ऐसे ही हम करेंगे इसका वाई के रिस्पेक्ट में, तो क्या बन जाएगा आपका ये cos u del u upon del y. Clear है। अब इन सारी वैल्यूज को हम क्या करेंगे, यहाँ रख देंगे अपन। तो देखो जरा रखो यहाँ पे आप, जैसे आप रखोगे इसके अंदर जो जाएगा एक्स, अब डेल जेड अपॉन जो डेल एक्स आ रहा है इसको आप दोगे cos u del u upon del x plus y, यहाँ जाएगा आपका cos u del u upon del y is equals to N कितना अपने पास है, वन है, तो वन रख दिया अपन ने, और जेड हमारे पास दिया हुआ है साइन you, तो यहाँ रख देंगे हम साइन you. अब कॉस यू यहाँ भी आ रहा है और यहाँ भी आ रहा है, कॉमन निकाल के इसके अपॉन में ले जाएंगे तो क्या बन जाएगा, वन अपॉन टू टेन बन जाएगा, ठीक है। तो हमारे पास फॉर्म क्या बन जाएगी, देखो ये हो जाएगा कुछ ऐसा बन जाएगा ये x del u upon del x plus y del u upon del y equals, हाँ जी, तो यहाँ पे हमारे लिए वाई डेल यू अपॉन में del x is equals to क्या जाएगा, एन हमारे पास कितना था यहाँ पे वन बाई टू था, और हमारा ये बन गया यहाँ पर टेन you. तो फर्स्ट जो हमें प्रूफ करना था वो ये पार्ट आ गया। अब हमें यहाँ पर आगे प्रूफ करना है। आगे प्रूफ करने के लिए हमें क्या करना होगा, हम क्या करेंगे, इसी का एक बार कर देंगे एक्स के रिस्पेक्ट में पार्शियल डिफरेंशिएशन, एक बार करेंगे इसका वाई के रिस्पेक्ट में पार्शियल डिफरेंशिएशन, और फिर उनमें इनटू करके ऐड कर लेंगे। देखो कैसे करना है, समझो एक बार। मैंने क्या किया, इस पूरे का एक बार कर दिया एक्स के रिस्पेक्ट में पार्शियल डिफरेंशिएशन। तो जैसे आप इसको एक्स में करोगे, एक्स को मैंने छोड़ दिया, तो ये हो जाएगा del two u upon del x square plus sign x का वन हो जाएगा del u upon del x plus sign. फिर मैंने क्या किया, y को छोड़ दिया, इसका किया del two u upon del x del y, क्योंकि हम x में कर रहे हैं, फिर प्लस साइन, फिर del u upon del y को छोड़ दिया, करेंगे y का डिफ्रेंशिएशन पार्शियल x में रिस्पेक्ट में zero equals to one by two. Tan का करोगे आप पार्शियल डिफ्रेंशिएशन तो टेन को जाता है sec square u del u upon del x. Clear है? तो हमारे पास ये एक फॉर्म आ गई। एक काम करते हैं, हम इसको नंबर वन दे देते हैं और इसको नंबर टू। अब हम वापस से इसी नंबर एक का करेंगे y के रिस्पेक्ट में, तो क्या बनेगा देखो आप, x को छोड़ दिया, ये हो जाएगा del two u upon del x del y plus sign x का करोगे तो जीरो हो जाएगा और यहाँ पे डेल you upon में डेल एक्स रह गया, प्लस साइन y को छोड़ा तो del two u upon del y square plus sign हमने y का किया वन हो गया तो del u upon del y equals to में वन बाई टू टेन का किया तो सेक स्क्वायर you और del u upon del y, इसको नंबर हमने तीन दे दिया। ठीक है, तो इस तरह से हमने क्या किया यहाँ पर इसका x और y के रिस्पेक्ट में कर दिया पार्शियल डिफरेंशिएशन। अब हमें क्या करना है, इस नंबर टू को हमें x से मल्टीप्लाई करना है और नंबर थ्री को हमें y से मल्टीप्लाई करके ऐड कर देना है। क्लियर है? तो हमने क्या किया यहाँ पर, इक्वेशन जो टू थी उसको हमने मल्टीप्लाई किया x से, फिर हमने प्लस कर दिया, इक्वेशन जो थ्री थी उसको मल्टीप्लाई कर दिया किससे, y से, और दोनों को ऐड कर दिया। दोनों को ऐड करने से क्या होगा देखिए जरा, तो आपने इसको x से मल्टीप्लाई किया अगर, तो हमारे पास जो फॉर्म बनेगी ये हो जाएगी x square del two u del two u upon del x square plus x, यहाँ आएगा हमारे पास del u upon del x plus x y del two u upon del x del y, ये तो जीरो जाएगा, equals to one by two x sec square u del u upon del x. ठीक है, तो आपने क्या किया, इस पूरे को पहले एक्स से मल्टीप्लाई कर दिया। अब हमने क्या किया, नीचे वाले को वाई से मल्टीप्लाई कर लेते हैं एक बार। जब वाई से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या जाएगा हमारे पास, X y del two u upon del x del y plus ये ज़ीरो हो जाएगा, फिर यहाँ करेंगे मल्टीप्लाई तो हो जाएगा y square del two u upon del y square plus y del u upon del y equals to one by two sec square u del u upon del y, और इसको अपने वाई से मल्टीप्लाई किया तो मैं वहाँ पर वाई लिख देता हूँ मैं, ठीक है। अब आपको करना क्या है, इन दोनों को ऐड करना है। चलिए ऐड करते हैं, देखो क्या फॉर्म बनती है हमारे पास। जैसे हम इसको ऐड करेंगे तो ऐड करने पे क्या होगा, x square del two u upon del x square, ठीक है। हम क्या कर रहे हैं, इन दोनों को ऐड कर रहे हैं, तो यहाँ तक आ गया। फिर प्लस साइन, अब देखो x y del two u upon del x del y यहाँ भी है और यहाँ भी है, इन दोनों को ऐड कर देंगे तो जाएगा प्लस का two x y del two u upon del x del y. फिर हमारे पास यहाँ पे क्या आ रहा है, y square del two del y square आ रहा है, तो यहाँ आ जाएगा प्लस में y square del two u upon del y square. Clear है। इक्वल करके हम क्या करेंगे, जैसे कि हमारे पास यहाँ इन दोनों में कॉमन क्या आ रहा था, इन दोनों में वन बाई टू कॉमन आ रहा है, सेक स्क्वायर you common आ रहा है। हमारे पास क्या रह गया अंदर, x del u upon del x plus y del u upon del y. साथ में देखोगे आप x del u upon del x यहाँ भी है, y del upon del y यहाँ भी है, इन दोनों को आप इधर ले जाएंगे तो माइनस कॉमन ले लेता हूँ मैं यहाँ पे, तो यहाँ मेरे पास आ जाएगा x del u upon del x plus y del u upon del y. Clear है। अब देखो थोड़ा सा बस इसको आपको सिंप्लीफाई करना है और हमारा आंसर आ जाएगा। तो यहाँ पर ये तो पूरा एज रहेगा आपका, इक्वल करके देखो आप, तो इसमें आपका जो x del you upon में del x plus y del upon में जो डेल वाई है, ये किसके बराबर था आपका one by two tan u के। तो मैंने पुट कर दिया है value one upon two sec square u, और ये वैल्यू आएगी one by two tan u. यहाँ भी क्या रहेगा, वही सेम रहेगा one by two tan u, ठीक है। दोनों में आप पे कॉमन आ रहा है, आपने क्या किया वन बाई टू कॉमन ले लिया और साथ में क्या कॉमन ले लिया, टेन you common ले लिया। मेरे पास अंदर रहा One by two sec square u minus का वन, ये आ गया। ठीक है, अब इसको थोड़ा सा हमें यहाँ पर अकॉर्डिंग टू जो प्रूफ करना है उसको देखते हुए हमें इसको प्रूव करना होगा। ठीक है, तो हम देखते हैं, देखो इसके अंदर कि हमें जो आंसर लाना था वो किस फॉर्म में लाना है, और फिर हम क्या करेंगे, इसको उसी फॉर्म के अकॉर्डिंग चेंज कर लेंगे। क्लियर है? चलिए, तो हम यहाँ देख रहे हैं कि हमारे पास जैसे कि प्रूफ करने में जो हमारे पास था, तो आप देख रहे हो यहाँ पर one by four sine u cos square two u upon में कॉस क्यू यू आ रहा है। मीन्स सारा जो क्वेश्चन है आपका वो पूरा पूरा साइन और कॉस में चेंज हो रहा है। तो हमें क्या करना होगा, इस साइन और कॉसेक को भी साइन में और कॉसेक में चेंज करना, साइन में और कॉस में चेंज करना होगा। तो देखिए करते हैं इसको आगे अपन। तो अब हमने क्या किया, यहाँ पर आ, वापस से करते हैं इसको अपन इक्वल करके। ठीक है, हमारे पास क्या था, जैसे कि हम देखा पीछे एक तो one upon two tan u था, तो मैंने यहाँ पे वन अपॉन टू और टेन को लिख दिया मैंने साइन you upon में कॉस you. अंदर मेरे पास था वन अपॉन टू सेक, और सेक को मैं क्या लिख सकता हूँ, वन अपॉन में करके कॉस स्क्वायर you minus का वन। क्लियर है, ये हमने फॉर्म बना ली। अब हम यहाँ से देख लेते हैं, वन बाई टू कॉमा ले लेता हूँ तो वन बाई फोर बाहर हो जाएगा। यहाँ पे मेरे पास साइन you upon में कॉस you है ही। यहाँ एलसीएम ले लेंगे तो आप यहाँ पे वन माइनस का टू और कॉस स्क्वायर you हो जाएगा ऊपर, अपॉन में हो जाएगा two cos square u. Clear है, सॉरी टू तो मैं अपन बाहर ले गए थे, तो टू तो बाहर आ गया था। ठीक है, तो ये हमारे पास ये आ गया। इसको आप सॉल्व करोगे, थोड़ा सिंप्लीफाई करोगे तो वन बाई फोर है ना, ये वन बाई फोर है ये आपका बाहर। कॉस और कॉस क्या, एक कॉस स्क्वायर यहाँ पर है, कॉस ये रहा, तो मेरे पास नीचे क्या बन जाएगा, नीचे हो जाएगा कॉस क्यूब you, ऊपर मेरे पास यहाँ पे साइन you है। ठीक है, और हम जानते हैं यहाँ पर एक फॉर्मूला कौन सा बन रहा है, one minus two cos square u, ये किसके बराबर होता है, ये फॉर्मूला होता है कॉस टू you के। क्लियर है। अच्छा, लेकिन एक चीज़ ध्यान देना है, आप जानते हैं कि two cos square u minus one बराबर होता है कॉस टू you के। अब चूँकि यहाँ पे one minus two cos square two u है तो माइनस साइन आगे आ जाएगा, तो हम इसके आगे माइनस लगा देंगे। ठीक है, तो ये हमारे पास प्रूफ हो गया जो हमें प्रूव करना था। तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, तो ऐसे क्वेश्चंस को आप इजीली प्रूव कर सकते हैं। चलिए ठीक है, और ये आपका यूलर बेस पर एक क्वेश्चन में कंप्लीट कर लिया है। अब नेक्स्ट क्लास में हम एक और क्वेश्चन देखेंगे और कुछ थ्योरी देखेंगे इस पार्ट की, और उसके बाद हमारा चैप्टर लगभग कंप्लीट हो जाएगा। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो, कोई भी टॉपिक नहीं समझ में आ रहा है, तो आप मुझे इस नंबर पे व्हाट्सअप करके भी बता सकते हैं कि आप सर ये टॉपिक करा दीजिए, हमें कोई दिक्कत आ रही है, ठीक है। तो nine nine two eight seven eight one seven nine eight ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है। आप इस पर मुझे व्हाट्सअप करके किसी भी टॉपिक को वीडियो बनाने के लिए बोल सकते हैं, तो मैं आपका हेल्प जरूर करूँगा, ठीक है। चलिए, ओके, thank you.
Bye.